हाँ जी गाईज तो एक और सोमवार है और सोमवार के साथ आता है बहुत सारा समाचार तो बहुत इंट्रस्टिंग वाले समाचार आपके लिए फिर से लेके आगया है विश हफते के इस जनरल टेक इंडस्ट्री की और आज की जो पहली अपडेट है वो आती है यूट्यूब का कहना है कि काफी सालों से हम यह लोग देख रहे हैं इंडिया के अंदर डेटा सस्ता हुआ बहुत सारे लोग आगाए नियूज को बताने है या फिर सोर्से इंक्रीज हो गए जिसमें से हम भी एक हैं जो आपके लिए नए-नए अपडेट्स लेके आते हैं सो बेसिकली यूट्यूब के कह रहा है कि ऐसे सोर्से जो मल्टिपल जगाओं से फैक्ट चेक्ड हैं उनको सर्च में थोड़ा सा वो और उपर लेके आएंगे उनको थोड़ा सा प्रमोट करेंगे अपनी तरफ से और जो फॉल्स इंफोर्मेशन या फिर गलत चीज़ें फ उसको यह लोग हाइलाइट करके दे देंगे जिससे पब्लिक को वीडियो देखते हुए पता चल जाएगा कि हाँ यह यूट्यूब भी कह रहा है कि जो इसके अंदर बताया गया है वो सच है और हिंदी इंग्लिश दोनों में चलेगा अभी जो फैक्स चेकिंग की सिस्ट करेंगे कि वीडियो उसके अंदर बात है सही बताई जा रही है या फिर नहीं मुझे लगता है काफी सारे आम जंता जो है न वो काफी सारे तो फेक निउस के ऊपर बहुत इसीली स्प्रेड होती है चाहे वाटसाइब हो चाहे यूट्यूब हो बट यहाँ पर यूट्यू ने allegation लगाया है कि child content safety का कुछ भी ध्यान के लोग डखनी रहे है चाहे वाटसाइब हो यहां फिर इंस्टाग्राइम हो यहां फेस्बुक हो यह company जो है न यह मतलब इतनी बड़ी giant हो चुकी है कि इनको पता है कि बच्चे का क्या behavior होता है उनका curious nature है उनकी जो मासूमियत ह उसको exploit किया जाता है basically hook videos दे करके जो पता है उनको कि बच्चे को क्या hook करके रखेगा उनके platform पे kind of addictive program बनाना चाहते हैं बच्चे के लिए कि वो बार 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 पेरेंट से जिद करके इस phone के अंदर ये particular app को चलाए जिससे उनका retention भड़े तो European Union ने ना इन companies को पहले अपनी warning अगरा दी थी कि सुधर जाओ सुधर जाओ अब finally official investigation स्टार्ट हो गई है कि ये लोग क्या क्या हरकतें बाजी कर रहे हैं उसकी पूरी अब detail में तहकीकात होगी मुझे लगता European Union अब कुछ तहकीकात करेगा तो 15 दिन के अंदर अंदर को वाफी कुछ तगली update आ सकती है अगली update Alphabet की दरब से है Alphabet यानि Google की parent company है और उनों ने अपना एक नया Astra AI दिखाया Project Astra इसका नाम है कह सकते हो यह एक ऐसा AI agent बताया जा रहा है जो company कह रही है कि future वाले AI powered assistance को represent करेगा basically एक ऐसा AI जो world की happenings के उपर react करेगा जो चीजें इसने एक बार देख लिए उसको याद रखेगा recall करेगा even जो सुनेगा वो भी इसको याद हो जाएगा जैसे आपको और मुझको होता है मुझे सुनके ही बतानी क्यों वाई डर सा लग रहा कि क्या करेंगे या आगे चल अब यहाँ पर ना इस AI assistant को को एक वीडियो दिखाए गया उसके बाद उसके around में questions पूछे गए and believe me इसने जरूरत से जादा बता दिया कि scene में क्या हो रहा था environment क्या था, खिड़की थी, खिड़की के बाहर क्या हो रहा था, scene में character ने अपना glass किस जगे पे रखा मतलब ऐसी जानकारी जो शायद human से भी छोटी-छोटी miss हो जाती है लेकिन क्योंकि वो यह computer है, AI है, वो बनाया ही इसलिए किया है तो वो बहुत जादा detailed में सारी information उस scene में से extract करके निकाल के दे रहा है आपका क्या कहना है इस project Astra के ऊपर आप नीचे comment करके बताओ कि बढ़िया लग रहा है देखने सुनने में आगे चलके इसके actual कुछ use cases अगर आपको समझ में आ रहे हैं किसी particular category of brands के लिए तो वो भी आप नीचे comment करके बताना अगली update Microsoft की तरफ से है, government ने एक warning launch कर दी है कि Microsoft के काफी सारे products हैं जैसे कि Windows, Office, Bing browser, developer tools, Microsoft Azure and Microsoft App Store के कुछ apps में से तो बहुत सारी चीज़ें जो है न वो open to threat है Scene SI की जो CERTIN है इंडिया का Indian Computer Emergency Response Team उन्होंने बताया कि इन सारे Microsoft के products को use करने से individuals and organizations दोनों को ही दिक्कत है actually मैं security का खतरा है, उनको कुछ खामिया मिली है, कुछ लूपोल्स मिलें जो hackers use करके directly access कर सकते हैं आपका data even security control को भी bypass किया जा सकता है, spoofing या tempering हो सकती है आपके devices के साथ, अब इससे बचने के लिए क्या क्या करें वही basic सी 3-4 चीज़े बताई गई हैं, जैसे कि भाया regular OTA updates कर लो passwords update कर लो, अपने 2FA on कर लो, suspicious links से तौबा कर लो accounts को review करते रहो, और बस ऐसे ही चलता रहा है, लेकिन Microsoft जैसे ऐसे program जो हर घर में, हर office में use हो रहे हैं, उनमें भी अगर इस तरीके की दिक्कत आने लगी, तो फिर मतलब कौन safe है, यह समझ से बाहर है इंटरनेट पर, जो update निकल के आती है, वो है AI को लेकिन, AI का evolution जो है, वो धरती पे तो हो गया है, लेकिन कहान ही यह निकल के आ रही है, क्या यह सिरफ tech industry के अंदर ही हमको help करने वाला है, यहां फिर food industry के अंदर भी, तो अब जो है न, AI का next जो phase है, वो आ रहा है agriculture products के अंदर, basically government अभी यह evaluate कर रही है, कि AI कैसे हम अपने agri foods के पूरे system and infrastructure के अंदर use कर सकते हैं, कैसे food loss बच सकता है, कैसे किन जगाओं पर किन चीजों की ज़्यादा demand है, उसको use करके वो data निकालने के लिए AI को use किया जाए, and digital agriculture इसको नाम दिया जा रहा है कि digitally होगा यह सब चीज, क्योंकि AI यहां पे involved है, तो इससे food loss तो होए गई होएगा, farmers की थोड़ी income भढ़ सकती है, and overall produce जो है, वो भढ़ जाएगा, पूरे nation का अगर yield द drawbacks है, कितनी चीजें सही बता रहा है, कितनी नहीं बता रहा है, कितना यह human को overpower कर जाता है, यह जब actual इसके use case के अंदर लगाएंगे ना, तब ही पता चलेगा, तो आप बदाव आपको क्या लगता है, क्या यह इस वाली field के अंदर अच्छे results के लिए ही सही रहेगा, यहा बोर जादा adverse effects भी आ सकते हैं, अगर AI के answers गलत निकले तो, अगली update पर चलते हैं, तो 15 में को यहाँ पर LG ने अपने कुछ नए TV ranges launch करें, and guess what, यहाँ पर कहीं AI कोई बात तो नहीं है, of course है, तो यहाँ पर TVs के अंदर फिर से AI यहाँ पर इन्होंने डाल दिया है, एक नई technology लेके आए हैं, यहाँ पर दो ranges इन्होंने launch करी हैं, पहली का नाम है LG OLED EVO AI, and दूसरे का है LG QNED AI TVs, आपने OLED सोना होगा, QNED TVs क्या हैं, तो यहाँ पर यह QNED जो है ना, यह OLED से नीचे है, and normal IPS panel से थोड़ा सा backlit वाला जो system चलता है ना, इस TVs के अंदर, उससे एक level उपर है, तो टीवी में AI का क्या यूज किया है, जो pixels हैं, और ज्यादा sharper आपको दिखेंगे, इनका जो AI है वो analyze कर लेगा, picture का scene किस तरीके का है, क्या best colors यह pop out करके आपको दिखा सकता है, on display, and इसकी कोशिश यह रहेगी कि accurate color आपके सामने रखे, जो भी scene जिस तरीके से shot and edit हुआ हो अब देखो, डेमो में तो यह भी दिखा है कि low lighting वाली problem को भी real time में solve कर रहा है, AI को use करके, लेकिन यह सब दिखने में यह on paper काफी अच्छा लगता है, लेकिन इसका असली सच तभी पता चलेगा, जब हम इस products को check out करेंगे, तो अगर आप चाहते हो कि हम AI वाले TVs को भी check out क करें इस channel पर, तो नीचे comment करके बता देना, हम पूरी कोशिश करेंगे LG से contact करने की, अगली update पर चलते हैं, तो WhatsApp ने यह पर कुछ नए features निकाले हैं, पहला है chat lock on linked devices, अभी तक आप देख रहे थे, chat lock हो जाती है easily, जब face ID वगरा यूज़ करके आप chat को open कर लेते थे, लेकि जगा आप WhatsApp के status लोगों को देखते थे, 30 second का कोई movie का clip लगा दिया, या कोई video का clip कार्ड के लगा दिया, तो वो extend करके, 30 second की जगे पे 60 second का video देख के आपका mood घराब करेंगे, वैसे 60 second से याद आया हमने reel और shots पे daily upload करने start कर दी है, एक पर check out कर लेना, मजा आ रहा है नहीं आज की जो final update है, वो आती है Snapchat इंडिया की तरफ से, और भाई इनकी growth को लेके, ये काफी ज़ादा खुश है, इंडिया में अकेले 200 million users हैं Snapchat के उपर, जिसमें से आदे तो गाडी की steering का ही snap डालते रहते हैं, अब देखो world का 20% जो gen Z है अकेले इंडिया में है, और Snapchat वो इस ब वो double कर ली है, अभी जो Snapchat के director है, उनका कहना है कि Snapchat के उपर AR और VR के functionalities ये लोग लाएंगे, जिससे और ज्यादा users गेन होंगे, जो existing users हैं, उनको और ज्यादा मजा आएगा, तो ये कुछ थे आज के सारे updates, I hope आपको पसंद आए हो, अगर आए हो तो वीडियो को like कर देना, subscribe पादेना, and I'll see you tomorrow in the Telco Tuesday, until next time, stay safe, stay safe, see ya and goodbye.